इस कहानी के लेखक है नितीश कुमार इतना क्याकर वो लड़की वेद के जिस्म को इधर दर चूमने लगी और दोनों एक दूसरे की बाहों में सिमटने लगे वेद की नजर जब जमीन पर गई तो उसे चारों तरफ लंबे लंबे बिखरे भागी दिखे और एक लड़की का साया लंबे बालों के बीच बैठा वेद को संभोग करते वो देख रही थी मानो जैसे वेद के लिए एक आम बात थी उसने एक लड़की को इगनौर किया और अपनी आखें बंद कर परम सुकानन लेने लगा सुबह सुबह का वक्त मलाट से अधेरी जाने वाली लोकल फ्रेन को या बस भीर अफ्तौबा मगर आउज ना जाने क्यों रह रहकर वेद को बस कृती का ही खयाल सता रहा था खैर किसी तरह आफिस पहुँचकर उसने तुरंती कृती को फोन लगाया उसकी खैरियत ली और दिन भर के काम के बाद जब आफिस से छूटा तो सीधा खर का रास्ता पकड़ा ना दोस्तों से कोई बात चीत ना साथ वाली कर्मियों से कोई डिसकशन किया रास्ते में मूगरे के फूल, गजरा जो कृती को बहत पसंद था रोज घर जाता था वेद घर पहुँचते ही सीधा कृती के कमरे में गया और इसका माथा चूमा कृती भी वेद के चूवन से चाग गई थी ओ अनी, तुमका बाई, मझे पता ही नहीं चला कृती भी वेद से कहते हुए उसे चूमने लगी थी दोनों में सब्रतस रुमान सोने लगा कुछ देर बाद कृती अपना सिर वेद की गूद में रखकर लेट गई थी वेद कृती के बालों में हाथ फेड़ना था और तबी उसे अपने ठीक उपर एक लड़की उल्टी लड़की दिखी मानों जैसे वो उल्टाई छट पर चल रही थी और उस लड़की के बाल पूरे घर में किसी जड़ की तरह पसरे हुए थे वेद भी उस लड़की को मुस्कराता हुआ उसकी आँखों में देख लम्हों की पुरानी आद में खोता चला जा रहा था शाम का वक था वेद और कृती मुंबई की बारिश में भीग रहे थे दोनों का मन एक दूसरे क्यालिंगन को तड़ रहा था दोनों जैसे ही फ्लैट में आए ताबड तोड चुम्बन करने लगे कृती भी कसमसा गई थी उसने वेद को खुछ से दूर करते हुई कहा एसी भी क्या बेसबरी है वेद मैं कई भागी धोड़ी ना चारी हूँ इतना कहकर कृती सीधा बेडरूम में चली गई और दर्वाजा बंद कर लिया वेद दर्वाजे की तरव बढ़ी रहा था कि तवी दर्वाजे के आर पार होते हुए वही लंबे बालो वाली लड़की निकल के वेद के सामने खड़ी हो गई वेद बसस लड़की को देखते हुए मस्कुरा रहा था तबी कृती ने बाथरूम के अंदर से ही का थोड़ा रोग चाहा बाबा कपड़ी तो चेंज कर लू ड्रेस चेंज करके कृती उस लंबे बालो वाली लड़की से आर पार होसरती हुई सीधा वेद की गोद में आकर पैट गई बड़ा प्यार मड़ रहे वरी मैंवानो हवी तो थोड़ी देर पहले यह हाथ छोड़ा के भाग गई थे जैसे हम आपके कोई ना परायो वेद कृती से कह रहा था और कृती वेद की सीने पर अपने दाथ गड़ाए हुए उसे उत्तेजित कर रही थी कि अचाना की वेद का सीना छिल गया जिसके तर्ज से वेद ने तुरंथी कृती को बालों से पकड़ दूर करते हुए कहा जब जब तुम मेरे से दूर होती हुँ ना मेरा मन करता है कि तुम मा डालू इतना कहकर वेद कृती के होटों को चूम नहीं जा रहा था कि अचाना की उसका ध्यान भटका और अगली पल उसने देखा कि उसके हाँ तुमें कृती के सिर्व बाल है जिने ले जाकर उसने अलमारी के दराज में रख दिया और आईनी के सामने बैठ कर रोने लगा तभी कृती ने पीछे से आकर उसके कंधे पर हाथ रखा और उसके आंसु पोचने लगी वेद ने भी कृती का माथा चूमा और उसे गली लगाते हुए कहा तुम मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओगी ना कृती को कहरी रींद में सुलाने के बाद वेद ने वापस आकर अपने लिए खाना उडर किया और लेप्टप पर कुछ काम करने लगा तभी वेद की निजर फर्ष पर गिरे लाल रंग पर गई शायद वो खून था वेद ने तुरंते कपड़ा लिया और उससे साफ करने जा रहा था कि उसे वही लंबे बालों वाली लड़की टेबल के नीचे अपना ही मास खाती दिखी वेद एक टक उस लड़की को देख मुस्कुरा रहा था क्या चानल की टोर बेल बजी वेद ने पहले खड़की से जाक कर देखा तो टिलिवरी बॉइ खाना लेकर आया था वेद खाना लेकर दर्वासा बंद करी रहा था कि तब ही टिलिवरी बॉइ ने अपनी नाक से कोड़ते हुए का साफ बुराना मानों तो एक बात बोलू आप एक हपते से मुझे इसी वक्त पे खाना मंगवाते आ रहे हो पर जब जब आप खाना लेने के लिए दर्वासा खोलते हो तो आपके घर में बिलकुल अंधेरा रहता है सच कहूं तो मुझे आपके पीछे लड़की निजर आती है जिसके लंबे-लंबे पाले और वो कोने में बैटी मुझे ही देख रही है पदा नि क्यों हर भार आपके घर से इतनी सड़ी होई बद्बू क्यों आती है वह ये रोन फ्रेशर वगेरा मानने का ना साब कि तब ही कृती रेंगते हुए वेद के पास आ रही थी और उसके ठीक पीछे वो लंबे वालों वाली लड़की भी कितना वक्त हो गया ना हम दोनों को एक साथ बाहर टेनर किये हुए हाँ नी, नेक्स अंडे हम जरूर बार जाएंगे वेद ने कृती से कहते हुए से अपनी बाहों में कसके भर लिया कृती भी उसकी बाहों में सिमटती ही चली जा रही थी और अगले ही पल जब वेद ने खाना प्लेट में निकाला तो सिर्फ बाली बाल निकले वो भी खोन से सने हुए वेद ने तुरंती प्लेट खुद से दूर की और कृती को बाहों में भरकर बेड्रूम की ओड़ चल दिया कृती के सिर से लगा तार बाल छड़ रहे थे कि तब ही बेड्रूम का तरवाजा खुला और फिर बंद हो गया एक लंबे रूमांस के बाद दोनों सोच चुके थे अगली सुबा बीद ब्रेकफस्ट बना कर आफिस निकल गया और जब वापस घर आया तो बहुत सारे डियो परफ्यूम स्प्री रूम फ्रेशनर और बुके अपने साथ लेकर आया रूम फ्रेशनर और परफ्यूम और डियो की खुश्बू से सारा खर महक रहा था फिर रोज की तरह वेद ने अपने लिए खाना ओडर किया वो टाइनिंग टेबल पर बैठा डिलिवरी बॉई का इंतजार कर ही रहा था किसके ठीक सामने वो लंबे बालों वाली लड़की बैठी अपने ही पैर नोच-नोच कर खा रही थी तब ही टोर बेल बजी वेद ने खिड़की से देखा तो दरवाजे पर डिलिवरी बॉई खड़ा था वाओ साइब क्या च्छाकास गरगम के लाए पर एक लाइट तो जला लेते इतना कहकर डिलिवरी बॉई वेद के कंधों के किनारे से छांकता हुआ अंधेरे को देखना लगा पर अगले ही पल उसके पैरों तले जमीन खिसक गई क्योंकि जिस लड़की को वो ठूण रहा था वो कहीं और नहीं बलकि वेद के कंधे पर ही बैठी हुई थी इस पर वेद बोला हैजा कुछ नहीं है मेमजा बंदरी है हापन समझ गया साइब पक्का शादी की साल गरा होईगा आईसी सजाबर तो तब ही जोती है डिलिवरी गोई की बात सुन वेद की आँखों में आसू आ गए थे उसने तुरंती दर्वाजा बंद किया और जाकर कृती से लिपट कर सिसक सिसक कर रोने लगा कृती ने भी बिना कुछ कहे वेद को अपनी बाहों में भर लिया और वो लंबे वालों वाली लड़की भी वेद से लिपट खून के आसूरो रही थी तेनों की सिसकियों से कमरा कूँच रहा था आज भी वेद बिना खाए ही कृती की बाहों में लिपट कर सो गया अगली सुबा संड़े था वेद बाजार से एक बड़ा सा फ्रीजर लेकर आया था उसने पहले तो फ्रीजर में बिस्तर लगाया और फिर उसमें कृती को लिटा दिया कुछ दिन गुजरते रहे वेद का यही रुटीन चालू रहा पर अब उसने सब के फोन उठाने बंद कर दिये थे क्योंकि सब यही कहते थे कि कृती से बात करवाओ और वेद का यही जवाब होता कृती सो रही है वेद की दिन चर्या किशी मशीन की तरह हो गई थी वहीं सुबह का नाश्ता बनाना कृती को देना खुद खाना अफिस चले जाना शाम को लौकते वक्त रोज वही बुके, कजरे, परफ्यूम ले कराना सब ऐसे ही चल रहा था तब यह एक दिन अचानक दोर बेल बजी वे दिने जब दर्वाजा खोला तो सामने नताशा थी जिससे देख वे चौंके हा इससे पहले कि वो नताशा को रोक पाता नताशा सीधा घर के अंदर चली आई और कृती को आवाज लगाते हुए कहा कहा हो भाई कृती तुम? तुम तो ईद का चान्द हो गई हो यार, हम तो तुम्हारे दीदार को तरस कए नताशा के जोर-जोर से चिलाने से वे चिल गया था पर उसने मुस्कुराते हुए नताशा से कहा अरे बाबा, चिला क्यों रही हो? वो ज्यादा दूर नहीं, बस बगल वाले कमरे में तुम बैठो, अभी उसको बला के लाता हूँ इतना कहकर वे द बैडरूम के अंदर गया और चाते ही दर्वाजा बंद कर लिया फिर फ्रीजर के अंदर बैठी कृती को लिटाकर उसे कपणों से ठक दिया तब ही नताशा दर्वाजा खट-खटाने लगी अरे क्या फिर से शुरू हो गए के तुम लोग? थोड़ा तो सबर रखो महमान आया है घर में मेरे जाने के बाद जी भर करते रहना नताशा की बात सुन वे उत को याद आया कि उसने तर्वाजा तो बंद किया था पर उसे लोग नहीं किया नताशा भी कृती को ठोणते हुए बेडरूम में आ गई उसकी नतरे कृती को ही ठोण रही थी और अचानक इसकी नजर फ्रीजर पर पड़ी वो सीधा फ्रीजर की तरफ बढ़ती है और बोलती है मुझे पता है कृती तो इसी में छुपी हुई है पर जैसे ही नताशा ने फ्रीजर खोला उसके होश उड़ गए उसके पैरों तले जमीन खिसक गई फ्रीजर बालों से भरा हुआ था और उसी बीच कृती की लाश बिछी हुई थी एंजाइम्स की वज़े से कृती का जिस्म पूरा सूख चुका था वो सिर्व हड़ीओं से चिपके हुए मास का ठाचा रह गई थी जिस्म बदवू मार रहा था नताशा कुछ समझ पाती कि तब उसके सर पर गंडे का प्रहार हुआ जिससे वो वहीं व्योश हो गई तो मैं ये जब नहीं देखना चाहिए था नताचा I'm really very very sorry वेद एक ट्रॉली बैग में फर कर कृती का सूखा जिस्म जो कि अब सिर्व धड्डियों का एक मातर ठाचा रह गई थी वेद कार में रखकर कहीं बाहर जा रहा था घंटों बीदने के बाद जब नताशा को होश आया तो वो फ्लैट में बिल्कुल अकेली थी होश आते ही उसने सीधा पुलिस को इनफार्म किया मामले की गंभीरता को भाब पुलिस भी तुरंत हरकत में आ गई थी पुलिस पर वेद का फोन साइबर सैल वालों ने ट्राक किया उसकी लोकेशन पुने एक्सप्रेस वे हाईवे के आसपास दिखाई दे रही थी पुलिस जब नताशा को लेकर उस चगह पर पहुँची तो पता चला कि वो एरिया बहुत पुराना खबरिस्तान था और गेट के बाहर वेद की गाड़ी विखड़ी हुई थी पुरा खबरिस्तान च्छानने के बाद वेद कृती के लाश के साथ एक कबर के गड़े के बास दिखाई दिया पुलिस ने वेद को देखते हुसे वान किया अपने आपको पुलिस के अवाले कर दो पुलिस कुछ नहीं करेगी डर्मी से पेश आएगी पुलिस की वार्निंग सुनकर विवेद कुछ नहीं बोला लेकिन जब पुलिस आगे बढ़ने लगी तो वेद ने चीखते हुए कहा अगर किसी ने मुझे कृती से अलग करने की कोशिश की तो मैं खुद को गोली मानूँगा मैं बस अपनी कृती के साथ ही जिन्दा दफन होना चाहता हूँ नताशा फिर भी वेद के थुड़ा और खरीब जाती है और उसे समझाते वोई कहती है देखो पागल पर मत करो कृती मर चुकी है अगर तुम क्यों अपनी सिंदकी खराब कर रहे हूँ लोट आओ वापिस नताशा की बात सुनकर वेद एक बार फिर चीक चीक करोने लगा था उसकी आखों के सामने उसकी कृती की लाश थी और वो लंबे लंबे बालों वाली लड़की कृती की लाश पर बैख खोन क्या सुरू रही थी अब तक वेद जिस छूट को नकारता आ रहा था आज वही एक सच बन कर उसके सामने ख़णा था वो लंबे बालों वाली लड़की कोई और नहीं बलकि कृती का ही एक साया था वेद ने कभी भी कृती के साय से प्यार नहीं किया लेकिन वो कृती की लाश को आज भी पेंतिहां प्यार करता था पर जैसे ही वेद ने कृती के चेहरे को देखा कृती भी तोनों बाहे भैलाए वेद को अपने पास बुला रही थी वेद ने नताशार पुलिस की आवास पर खौर कर वापस आने का मन भी किया मगर दूसरे ही पल कृती की रूह का दर्ट उससे देखा नहीं चा रहा था अर वो उस लंबे वालो वाली लड़की कृती की लाश में समा कर एक हो चुके थे जो इस वक्त दुलहन की तरह सजी कुई थी पुलिस भी उसे समझाने की नाकाम कोशिश कर रही थी मगर कोई कुछ समझ पाता इससे पहले वेद ने अपनी करदन में रिवाल्व लगा कर गोली दाती गोली सीधा खोपड़ी को चीरती हुई आसमान की ओर चली गई और वेद का नरचीव जिस्म अपनी कृती की उपर ही थडाम से गर गया और अगले ही बल दोनों फिसलते को एक कब्र में चांक रे कब्र में गिरने के बाद कृती का सुरू वेद के सीने पर था जिने देख ऐसा लग रहा था कि अब चांकर दोनों ने एक दूसरे को पाया हो नताशा ने जब वेद और कृति को एक दूसरे की बाहों में देखा तो उसकी आखों से आसू आ गए थे वो भी बैठ कर दोनों को देख रोने लगी थी कृति को दिल की बिमारी थी दो हार्ट अटैक पहले ही आ चुके थे बाइपास सर्जुरी होने के बाद भी कृति को तीसरा टैक आ गया और वो भी ऐसे वक्त पर आया जब घर में कोई नहीं था वेद कृति से पे इंतिहां प्यार करता था उसने कृति का ओफिस जाना भी बंद करवा दिया था मगर उसकी एक जित की वज़े से कृति आफिस चली जाती थी कुछ दिनों से कृति ज्यादा इठकी ठकी रहने लगी थी शायद उसकी कमजोरी का कारण उसकी बीमारी थी और जिस बात का टर था वही हुआ जब कृति को तीसरा टैक आया उस वक्त घर में कोई नहीं था इस तरह सोई कृति दुबारा उट भी न सकी और मौत का सदमा वेद को बरदाश नहीं हुआ जिससे वह अपना बानसिक संतुलन खो बैठा और चाहकर भी कृति को मरा हुआ नहीं मान पाया और आखर इसी पे इंतिहा प्यार के पागलपन में उसने अपनी चान दे थी डर से भरी ऐसी कहानी को देखते रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें टोरो टीवी हौरर हिंदी और अगर आप चाहते हैं कि आपकी भी तरावनी कहानी देखें दुनिया वाले तो अभी भेजी अपनी कहानी टोरो टीवी के मेल इट्रेस पर हो सकता है अगली रूप के पादेने वाली कहानी आपकी हो